अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम MILLAT COLLEGE की तरफ से ऑनलाइन क्लासेस में आपको वेलकम करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है रूट्स ऑफ अ पॉलिनोमियल। तो रूट्स ऑफ अ पॉलिनोमियल जो सबसे पहले मैंने आपको डिस्कस किया था, nature of a roots quadratic equation से हम कैसे फाइंड करते हैं रूट को, उसको हमने डिस्कस किया था। अब हम डिस्कस करेंगे अगर हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है तो वहां से हम कैसे रूट फाइंड कर सकते हैं, हम कैसे बता सकते हैं कि ये जो हमारे पास गिवन पॉलिनोमियल है और जो रूट हमें दे दिया है ये इसका रूट है या नहीं है, उसको डिस्कस करने के लिए हमारी स्क्रीन पे फर्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर वन है p of x is equal to x raise की power two plus three x plus seven have root x plus one. तो यहां पे पूछ रहा है कि हमें पॉलिनोमियल दे दिया है एक, और वो कह रहा है कि क्या x प्लस वन इसका रूट है या नहीं, हमने ये बताना है। तो स्टूडेंट्स हमने करना क्या है, यहां पे x प्लस वन को जीरो के बराबर लेंगे, यहां से x की वैल्यू निकालेंगे। अब यहां पे x प्लस वन यहां पे प्लस था, इस तरफ लेके आए तो ये हमारे पास क्या हो गया, माइनस वन इसकी वैल्यू आ गई। अब ये जो वैल्यू हमारे पास आई है इसको हमने करना क्या है, ये जो x is equal to minus one आया है इसको हमने पॉलिनोमियल में सब्स्टिट्यूट करना है। तो यहां पे मैं p of x polynomial में जहां जहां x है वहां वहां मैं माइनस वन सब्स्टिट्यूट कर दूंगा। तो मैंने x की जगह माइनस वन लिख दिया। इसी तरह x स्क्वायर की जगह माइनस वन का square plus three into x की जगह minus one plus seven as it is मैंने लिख दिया। अब इसकी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। अगर हम वन का स्क्वायर लें तो हमारे पास आंसर क्या आता है, प्लस वन। इसी तरह थ्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई करें तो minus three plus seven as it is लिख दिया। वन प्लस सेवन कितने हो गए, एट। एट में से थ्री को निकाल दिया तो हमारे पास आंसर क्या आया, फाइव। तो ये हमारे पास आंसर आ गया फाइव। अगर तो हमारे पास पॉलिनोमियल में वो वैल्यू जो हमें कहा गया है कि ये इसका रूट है वो पुट करने से आंसर जीरो के बराबर आ जाए तो वो उसका रूट होगा। अगर वो आंसर जीरो के बराबर नहीं दे रहा वो वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने के बाद, तो हम क्या कहेंगे कि ये इसका रूट नहीं है। तो x plus one is not a root of x square plus three x plus seven.
इसी तरह सेकंड क्वेश्चन है हमारी स्क्रीन पे, p of x is equal to x cube plus x raise की power two minus seven x plus one have root x minus two. ये मैंने पहले सिंपल क्वाड्रेटिक इक्वेशन ली, वहाँ से हमने रूट चेक किया। अब हम आते हैं, अगर हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन ना हो, कोई और पॉलिनोमियल आ जाए, तो सेम एज it is हम वही काम करेंगे जो हमने क्वेश्चन नंबर वन में किया है। अब मैं क्या करूँगा, first of all x minus two को जीरो के बराबर लिखूँगा। मैंने x minus two को जीरो के बराबर लिख दिया। यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे तो ये माइनस टू है, अगर मैं इसको इस तरफ लेके जाऊँगा तो यहाँ पे ये वैल्यू प्लस टू हो जाएगी। अब हमने करना क्या है, पॉलिनोमियल में जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ टू पुट करेंगे। तो मैंने टू पी ऑफ एक्स की जगह मैंने टू लिख दिया is equal to x की, x की पावर थ्री थी तो मैंने क्या लिख दिया, टू रेज की power three plus two raise की power two minus seven into two plus one. अब यहाँ से वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो अब टू रेज की पावर थ्री, इसका आंसर हमारे पास क्या आया एट। इसी तरह टू रेज की पावर टू, इसका आंसर क्या आया फोर। इसी तरह सेवन को टू से मल्टीप्लाई किया तो आंसर क्या आया माइनस फोर्टीन प्लस वन। अब इस वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आया is equal to minus one. मैंने जब टू सब्स्टिट्यूट किया इस पॉलिनोमियल में तो आंसर दे रहा है माइनस वन। तो क्या स्टूडेंट्स ये इसका रूट होगा या नहीं होगा? मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में आपको यही एक्सप्लेन किया कि अगर हमारे पास ये जो वैल्यू हमें दी हुई है x की, इसको पुट करने से आंसर अगर पॉलिनोमियल का जीरो के बराबर आ जाए तो वो उसका रूट होगा। अगर ये, अगर ये जीरो के बराबर नहीं आता, कोई वैल्यू दे रहा है, तो ये हमारे पास इसका रूट नहीं होगा। तो हम क्या लिखेंगे, x minus two is not a root of x raise की power three plus x square minus seven x plus one. अब ये दो क्वेश्चंस मैंने आपको सॉल्व करवा दिए कि हम कब कहेंगे कि ये इसका रूट नहीं है। तो एक हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं कि कब हम कहेंगे कि इसका रूट है। तो हमारी स्क्रीन पे थर्ड क्वेश्चन है, p of x is equal to x raise की power two plus four x minus five have root x minus one. हमने ये बताना है कि हमारे पास ये जो पॉलिनोमियल है ये इसका रूट है या नहीं।
तो हम फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल क्या करेंगे? X minus one को ज़ीरो के बराबर लेंगे। यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे। ये माइनस वन था, इस तरफ़ जाके प्लस वन हो गया। अब हमने क्या करना है? पॉलिनोमियल में जहाँ जहाँ x है, वहाँ वहाँ वन सब्स्टिट्यूट करेंगे। तो मैंने x की जगह वन लिख दिया। इसी तरह वन का square plus four into one minus five, इसको सॉल्व करेंगे तो वन का स्क्वायर वन ही होगा, फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आएगा, minus five as it is. अब इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर हमें क्या दे रहा है? ज़ीरो के बराबर। तो स्टूडेंट्स, अगर हमारा आंसर ज़ीरो के बराबर आ जाए तो ये हमारे पास क्या होंगे? इसके रूट्स होंगे। तो मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पे? X minus one is a root of x square plus four x minus five. तो ये इसका रूट है। अब दो क्वेश्चंस मैं आपको असाइन कर रहा हूँ यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फोर है, p of x is equal to x raise की power three minus x raise की power two plus five x plus four have root x minus two. तो हमने ये बताना है कि ये जो हमारे पास पॉलिनोमियल है, ये इसका रूट है या नहीं, ये इस पॉलिनोमियल का रूट है या नहीं, हमने ये एक्सप्लेन करना है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर फाइव है, p of x is equal to three x raise की power four plus four x cube plus x minus five have root x plus one. और हमने ये बताना है कि ये जो क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव है, यहाँ पे मैंने आपको असाइन कर दिए हैं, आपने ये चेक करना है कि ये इसके रूट्स हैं या नहीं है। तो कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे पिछले चार पांच दिन से मैसेजेस कर रहे हैं, व्हाट्सएप कर रहे थे क्वेश्चंस के लिए। तो बेटा जिन बच्चों ने मुझे व्हाट्सएप में क्वेश्चंस पूछे थे वो दोबारा मुझे क्वेश्चंस कर सकते हैं, तो वो दोबारा मुझे क्वेश्चंस कर दें, because वो क्वेश्चंस जो स्किप हो गए हैं तो मुझे पता नहीं है कि क्या क्या क्वेश्चंस पूछे थे, मैं कुछ दिन मसरूफ था तो इसलिए मैं लेक्चर्स अपलोड नहीं कर सका। तो नेक्स्ट आपके डेली बेसिस पे लेक्चर्स अपलोड होंगे, तो इंशाअल्लाह ताला जल्द से जल्द हम अपना सिलेबस कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक था रूट्स ऑफ अ पॉलिनोमियल, वो कंप्लीट हो गया। अगर इसके हवाले से कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेश्चंस है, तो मुझे आप पूछ सकते हैं।